कि सबसे पहले वारेन हेस्टिंग आए, इजारेदारी सिस्टम रखा, फिर कॉर्नवालिस आए, स्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट रखा, फिर थॉमस मुनरो आए, उन्होंने रैयतवाड़ी स्टार्ट किया, और फिर लॉर्ड हेस्टिंग ने महालवाड़ी स्टार्ट किया।
सर अभी के में मैकेंजी मैकेंजी और हेस्टिंग एक ही है।
कैसा? हम्म। अब किसान में सबसे पहले रंगपुर को देख लो, नहीं नील पहले रंगपुर, अच्छा वो लिस्ट है टोटल। सबसे पहले रंगपुर, सबसे पुराना रंगपुर है। रंगपुर हुआ था 1783 में बंगाल में। इसमें कुछ नहीं था, लगान बढ़ा दिया था, इसलिए किसानों ने रिवोल्ट किया, इसलिए रंगपुर। तो रंगपुर की डेट पूछ सकते हैं, एरिया बंगाल है, तो बंगाल के रंगपुर में ये पीडीएफ डाल देंगे, केवल याद करते चलना है ना, कोशिश करो यही याद कर लो। तो बंगाल के रंगपुर में कब रिवोल्ट हुआ? 1783 में, लगान या लैंड रेवेन्यू की रेट ज़्यादा बढ़ाने की वजह से, और इसके लीडर थे धीरज नारायण। तो बंगाल के रंगपुर के में 1783 में हुआ रंगपुर रिवोल्ट, और नेता थे धीरज नारायण। इसके बाद अब नील रिवोल्ट, नील विद्रोह। तो नील विद्रोह में कुछ नहीं, जबरदस्ती नील की खेती करवाते थे, ठीक है, और पैसा बहुत कम देते थे। दो लोगों ने ये शुरू किया। सबसे पहले बंगाल में नील की खेती एक फ्रेंच व्यक्ति ने, लुइस बोनार्ड ने शुरू किया था। तो अगर आपसे पूछे कि बंगाल में नील की खेती किसने शुरू करवाई थी, इंडिगो की, तो लुइस बोनार्ड। तो बंगाल में दो लोग थे, एक विश्वास, विष्णु शरण विश्वास और एक दिगंबर विश्वास। तो दो किसानों ने नील विद्रोह, इंडिगो रिवोल्ट स्टार्ट किया था बंगाल में, ठीक है, क्योंकि बंगाल में नील की खेती करा करवाई थी फ्रेंच ने, फिर अंग्रेजों ने भी इसको कंटिन्यू रखा, और दो किसान लोगों ने इसको स्टार्ट किया। कौन कौन नाम? विष्णु शरण विश्वास और दिगंबर विश्वास, ठीक है। इसमें इस नील विद्रोह में मदद की थी हरिश्चंद्र मुखर्जी। इनका एक न्यूज़पेपर चलता था द हिंदू पेट्रियाट। तो जब ये नील विद्रोह चल रहा था, इंडिगो का रिवोल्ट चल रहा था, तो हरिश्चंद्र मुखर्जी डेली आर्टिकल लिखते थे किसानों के फेवर में। तो आपसे पूछा जाएगा किस न्यूज़पेपर ने नील विद्रोह में इस अपनी भूमिका निभाई थी, तो द हिंदू पेट्रियाट। और इसके एडिटर कौन थे? हरिश्चंद्र मुखर्जी। इस नील विद्रोह को वर्ण नील दर्पण नाम का एक नाटक बनाया था। नील दर्पण एक नाटक था जो किसने लिखा था? दीनबंधु मित्रा। जब ये नाटक गांव वालों के सामने किया गया तो इसमें जो अंग्रेज बना था, गांव वालों ने उसकी पिटाई कर दी, कि वो इतना खो गए थे, उन्हें लग रहा था यही सही में अंग्रेज है। तो मैंने पढ़ा था इसके बारे में कि जब ये नील दर्पण नाटक गांव वालों के सामने किया तो जो अंग्रेज किसानों को मार मार के नील की खेती करवाता था, जैसे उसने मारना शुरू किया तो पब्लिक आ गई, उसको मारना शुरू कर दिया। तो आपसे नील विद्रोह पूछेगा तो बंगाल के नदिया जिले में, नदिया जिले में गांव कौन सा? दो विश्वास किसानों ने ये शुरू किया था। कौन कौन? विष्णु शरण विश्वास और दिगंबर विश्वास, ठीक है। किस न्यूज़पेपर ने इसमें अपनी भूमिका निभाई थी? द हिंदू पेट्रियाट, जिसके एडिटर थे हरिचंद मुखर्जी। किसने इस पर नील दर्पण नामक नाटक लिखा था?
ठीक है, इतना बस याद करना है। चलो इसके बाद बाद में किसानों की डिमांड मानी गई और एक नील कमीशन बनाया और किसानों को कुछ रिलीफ दिया। तो 1960 में नील आयोग। दो ध्यान रखना, किसान आयोग, जितने भी किसान विद्रोह पढ़ोगे ज्यादातर सक्सेसफुल है, ज्यादातर किसान विद्रोह सक्सेसफुल, चाहे वो चंपारण पढ़ो, चाहे खेड़ा पढ़ो, चाहे बारदोली पढ़ो, चाहे नील पढ़ो, चाहे जितने पढ़ो, ज्यादातर सफल है, 90% है। आदिवासी में ज्यादातर असफल है। तो किसान विद्रोह में ये समझ में आ गया। तो कहाँ से शुरू, दो नील विद्रोह की डेट 1859, कहाँ से शुरू हुआ? बंगाल के नदिया जिले के गोविंदपुर गांव। दो विश्वास किसानों ने शुरू किया। कौन कौन से विश्वास? किस न्यूज़पेपर ने मदद की? एडिटर। नाटक कौन सा लिखा गया? किसने लिखा? चलो अब है पावना। पावना भी बंगाल में ही है। जो पावना विद्रोह है इसमें कुछ नहीं है। पावना विद्रोह में हिंदू मुस्लिम सबने मिलकर लड़ा। जैसे हिंदुओं में ईशान चंद्रनाथ शंभू और मुस्लिम में खुद ही अल्लाह, ऐसा कुछ करके, हाँ खुद ही मल्लाह है। तो इसमें हिंदू मुस्लिम दोनों ने, इन लोगों ने क्या किया, यहाँ पर कुछ संगठन बनाना शुरू किया और उसमें यह बोला कि हम जमींदार को लगान नहीं देंगे, हम सीधे महारानी को देंगे, ब्रिटिश की जो रानी थी उनको देंगे। तो अंग्रेजों ने, किसानों ने एक चाल चली बंगाल के, उन्होंने बोला कि हम जमींदारों को लगान नहीं देंगे क्योंकि हम सीधे किसके किसान हैं, महारानी के। और उन्होंने कुछ संगठन बना दिए, ठीक है, इन्होंने कुछ संगठन बनाया। अब जो बंगाल का डिप्टी गवर्नर था वो किसका सपोर्ट करेगा, जमींदार के किसान? किसान का करेगा कि किसान क्या कह रहे हैं, हम किसको सीधे लगान दें। अंग्रेज खुश हो गए, बोले जी तो सीधे हमें लगान देना चाहते। अंग्रेजों ने किसानों ने बस ये डिमांड की कि हम जमींदारों को लगान नहीं देंगे, तुम चाहे हमसे डबल ले लो। बोले अच्छा ऐसा है, बोले हम महारानी के भक्त हैं। तो जब बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे कैंपबेल, उन्होंने भी इस आंदोलन का सपोर्ट किया था, बोले सही कर रहे। तो जब जमींदार शिकायत करने गए तो जमींदारों की नहीं सुनी गई, तो ये भी सक्सेसफुल रहा। और इसमें भी बंगाल टीनेसी एक्ट, बंगाल काश्तकारी अधिनियम लिया और किसानों को बहुत सारे छूट दी। तो पावना विद्रोह भी बंगाल में हुआ, रंगपुर भी कहाँ चल रहा था, बंगाल, नील विद्रोह भी बंगाल और पावना भी बंगाल। इसमें हिंदू भी थे और मुस्लिम भी थे, तो सांप्रदायिक एकता थी यहाँ पर, है ना। इसके बाद यहाँ पर नेता हिंदू ईशान चंद्र और मुस्लिम में खुद ही मल्लाह थे। किसानों ने क्या बोला, हम सीधे लगान किसको देना चाहते हैं, क्योंकि महारानी के रैयत, रैयत मतलब किसान है, इसलिए बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर कैंपबेल ने भी सपोर्ट किया इस आंदोलन का। और सपोर्ट में बाद में इनके लिए एक एक्ट बना दिया, बंगाल टीनेसी एक्ट। नील विद्रोह जब हुआ तो उनके लिए भी एक कानून बनाया, नील कमीशन बनाया। तो जितने भी आंदोलन हुए उनके सपोर्ट में अंग्रेजों ने कुछ ना कुछ बनाया, या तो कमीशन बना दिया, या कानून बना दिया, कोई ना कोई छूट दे दी। तो बंगाल में पावना डेट 1873 से शुरू हुआ, 1876 तक हुआ। हिंदू नेता भी थे ईशान चंद्र, मुस्लिम नेता भी थे खुदी मल्ला। इनकी डिमांड थी हम जमींदारों को लगा नहीं देंगे, सीधे अंग्रेजों को देंगे, इसलिए बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर कैंपबेल ने भी इनका सपोर्ट किया और इनके लिए 1885 में बंगाल टीनेसी एक्ट, बंगाल काश्तकारी अधिनियम पास किया। तो रंगपुर रिवॉल्ट, रंगपुर विद्रोह कब हुआ था?
ये सबसे पुराना 1783 कहां पर हुआ? बंगाल में हुआ। नेता कौन थे? धीरज नारायण। ठीक है, क्योंकि मेंस में क्वेश्चन यही आना कि ब्रिटिश के खिलाफ प्रमुख किसान आंदोलनों का वर्णन करो, और प्री में तो तीन चार पूछ लेगा, जैसे धीरज नारायण किस आंदोलन के नेता थे, चार पांच किसान आंदोलन के नाम दे देगा, याद करना पड़ेगा। तो रंगपुर के थे धीरज नारायण। नील विद्रोह, दो विश्वास, नील दर्पण नाटक और द हिंदू पेट्रियाट न्यूज़पेपर। नील के खेती किसने शुरू करवाई थी? लुइस बर्नार्ड ने, फ्रेंच पर्सन था, है ना। चलो, पाबना विद्रोह भी बंगाल में हुआ। इनकी डिमांड थी हम अंग्रेजों को देंगे, इसलिए बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर कैम्पबेल ने भी इनका सपोर्ट किया और उनके लिए एक एक्ट आया। ठीक है, तो आपसे पूछा जाएगा अगर मेंस में जैसे थ्री मार्कर में आता पावना विद्रोह क्या है, इसका रिजल्ट क्या निकला, तो पावना विद्रोह हुआ, किसानों की जीत हुई, उनके लिए एक्ट आ गया। तो पावना विद्रोह कब हुआ, किसने किया और क्या रिजल्ट निकला। चलो अगला है कूका। तो कूका शुरू किया था जवाहरमल ने 1840 में पंजाब में। तो जो कूका है पंजाब में शुरू हुआ था, कूका अलग है कुकी अलग है। तो जो कूका है वो पंजाब में शुरू हुआ और 1840 में हुआ। ये था एक रिफॉर्मिस्ट सुधारवादी आंदोलन, मतलब गलत सलत जो प्रथाएं चल रही हैं उनको दूर करना है, एक ईश्वर को मानना, ये शुरू किया था जवाहरमल ने। जवाहरमल को सयाने साहब, सयाने साहब मतलब समझदार साहब, सयाने या सियान साहब कहते थे। उनके एक चेला हुआ करता था बालक सिंह। तो ये पंजाब में 1840 में शुरू हुआ था और ये शुरुआत में अंग्रेजों के खिलाफ नहीं था, ये था केवल सुधारवादी। लेकिन जब तुम सब चीजें सुधारते जाओगे तो लास्ट में डिमांड आएगा गुलामी, है ना। उन्होंने कहा शराब छोड़ो, है ना, इसके बाद स्त्रियों को पढ़ने लिखने दो, जब सब सुधारों को दूर करोगे। इसलिए यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा था कि जो सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन है, सोशल रिफॉर्मिस्ट या सोशल रिलीजियस जो रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट है, उन्होंने देश के आज़ादी के आंदोलन में कैसे मदद की। तो अगर छुआछूत मिटाओगे तो दलित भी अब साम स्वतंत्रता आंदोलन में आ जाएंगे। अगर आप महिलाओं को पढ़ने लिखने की आज़ादी दोगे तो सरोजनी नायडू जैसी नेता मिलेंगी, सुभद्रा कुमारी चौहान मिलेंगी, अरुणा आसफ अली मिलेंगी, इसके बाद सहगल जी मिलेंगी जिन्होंने लक्ष्मी रेजिमेंट संभाली थी आज़ाद हिंद फौज में, कैप्टन लक्ष्मी सहगल। तो अगर सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन नहीं होते तो महिलाएं तो सती प्रथा में जल गई होती, या कन्या भ्रूण हत्या हो गई होती, पैदा होती लड़की मार दी जाती या विधवा होने पे मार देते, तो आंदोलन में भाग कौन लेता? आगे समझ में कि नहीं? तो अगर छुआछूत नहीं मिटाई जाती, जैसे अभी पढ़ेंगे इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक विद्रोह के बाद ये आंदोलन ही होंगे, तो अगर छुआछूत नहीं मिटाते तो दलित लोग शायद भाग नहीं ले पाते, कि उन्हें लगता ना हम तो हिंदू है ही नहीं। और सही बात है, जब आप जिनको साथ में बैठने नहीं दो, जिनके साथ खाओ नहीं, और बोलो हम सब एक हैं, कैसे एक है?
आप या तो खाना नहीं खा रहे, उनके जाने से मंदिर अछूत हो रहे, मंदिर तुम गंगा जल से धो रहे हो, बोले ये भी तुम्हारे भगवान है। ये कैसे भगवान है? तुम्हारे भगवान भी हो, तुम जा भी नहीं सकते। प्रॉब्लम यहाँ पे ना, एक तो बोले भगवान इन्हीं को मानना है, राम को, कृष्ण को, विष्णु को, ब्रह्मा को, पर जा नहीं सकते अंदर। तुम छुओगे तो भगवान अछूत हो जाएंगे, पर भगवान तुम्हारे हैं। तो दो तरफा बातें तो नहीं चलेगी ना, या तो भगवान है तो तुम्हारा भी उतना अधिकार या नहीं है, सीधी सीधी बात रखो। तो ये जो सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन थे, इन्होंने लोगों को जोड़ने का काम किया, लोगों में यूनिटी लाने की कोशिश की, जिससे स्वतंत्रता आंदोलन और मजबूत हुआ। यही यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा। अब जो यूपीएससी में चार पांच साल पुराने क्वेश्चन होते हैं, एक दो साल पुराने क्वेश्चन, वही उतर के आ जाते हैं MPPSC में, स्टेट पीसीएस में आ जाता है वही क्वेश्चन जो कहते हो। तो कूका पंजाब में शुरू हुआ था 1840 में, शुरू किया था एक बाबा थे जवाहर मल, जिन्हें सयाने साहब या सियान साहब कहते थे, और इनका चेला था बालक सिंह। आगे चल के ये बन गया अंग्रेजों के खिलाफ, और इनके फेमस नेता थे राम सिंह, और राम सिंह को बाद में बर्मा भेज दिया, बर्मा जेल में भेज दिया। इनका मुख्यालय पंजाब के हजारे, यूपी के हजारा में था, और राम सिंह को भेज दिया बर्मा। तो आपसे पूछा जाएगा कूका कहाँ शुरू हुआ? पंजाब। शुरू किया था जवाहर मल ने, पर इसको अंग्रेजों के खिलाफ किसने मोड़ा? राम सिंह। बस इतने चीज याद रखना, जगह का नाम, पहले के नेता, बाद में किसने संभाला। तो जवाहर मल ने शुरू किया और राम सिंह ने इसको आगे बढ़ाया। जवाहर मल जब तक थे ये एक धार्मिक आंदोलन था, रिलीजियस मूवमेंट था। राम सिंह आए तो ये अंग्रेजों के खिलाफ मूवमेंट हो गया। यहाँ तक कोई दिक्कत? किसान ही इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। चलो, तो कौन कौन से बंगाल में हमने रंगपुर पढ़ लिया, नील पढ़ लिया, पावना पढ़ लिया। पंजाब में मैं कौन सा पढ़ लिया? कूका। अगला है दक्कन। तो दक्कन मतलब जो दक्षिण, तो महाराष्ट्र और साउथ में जो विद्रोह चल रहा था, ये चल रहा था इसलिए कि बंग-, अमेरिका में स्वतंत्रता आंदोलन शुरू हो गया। अमेरिका क्या था? अंग्रेजों के ही बसाई हुआ। अमेरिका में क्या, पहले तो आ-, आदिवासी रहते थे। अमेरिका की खोज किसने की थी? कोलंबस ने। कोलंबस जब वहां पहुंचा तो वहां जनजाति थी, ट्राइब्स थी, जिन्हें बोला रेड इंडियन, क्योंकि वो ढूंढने जा रहा था इंडिया। और धोखे से देखो, अगर तुम लोकेशन देखोगे इंग्लैंड की, तो यहां पर है इंग्लैंड और यहां पर है इंडिया। तो इसको जाना था ईस्ट, पर ये धोखे से कहां चला गया? वेस्ट, और पहुंच गया ये अमेरिका। और अमेरिका में जब इसने लोगों को देखा तो इसने सोचा इंडिया पहुंच गया, और वहां लोग देखे तो उसने बोला ये तो इंडियन है, रेड इंडियन। तो इंग्लैंड, इंग्लैंड से नहीं गया, सॉरी, स्पेन का था कोलंबस, मतलब यहीं पे स्पेन, यूरोप में। तो स्पेन से जाना था उसे इंडिया, पर पहुंच गया यूएसए। तो कोलंबस जब पहुंचा तो उसने बोला रेड इंडियन, क्योंकि उसे लगा था वो इंडिया में आ गया। तो अमेरिका की खोज कोलंबस ने कर दी। बाद में क्या हुआ, इंग्लैंड में जितने लोग क्राइम करते थे, चोरी करते पकड़े गए, पॉकेट मार हुआ, कुछ हुआ, उन सबको काला पानी की सजा दे देते अमेरिका। बोले तुमने चोरी करते पकड़े गए, अमेरिका जाओ।
उन्होंने कहा तुम्हें मर्डर का केस चल रहा तुम अमेरिका जाओ। एक्चुअली वो अमेरिका में एक बस्ती बसाना चाहते थे और लोग इंग्लैंड छोड़ के जाना नहीं चाह रहे थे। तो, तो उन्होंने कहा तुम्हारी ये सजा है, पकड़ के इसको वहाँ भर्ती कर दो। जैसे अपने यहाँ नहीं बर्मा भेज दिया, अंडमान निकोबार भेज दिया, ऐसे वो भेज देते। तो धीरे धीरे अमेरिका में बसने लगे अंग्रेज। वो अंग्रेज जो क्रिमिनल थे, क्रिमिनल का माइंड थोड़ा ज़्यादा चलता है, तो उन्हें धीरे धीरे अमेरिका बसाना शुरू कर दिया। जैसे दुनिया की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है मैसाचुसेट्स, वो अमेरिका की है सबसे अच्छी। एक लड़की थी, उसने ट्वेल्थ नहीं किया था, टेंथ के बाद उसके घर में उसकी मम्मी ने पढ़ाया, उसने इलेवेंथ ही नहीं किया, ट्वेल्थ नहीं किया, आईआईटी क्रैक कर लिया। लेकिन जब उससे डिग्री मांगी तो नहीं दी, पर उसने मैसाचुसेट्स के लिए अप्लाई किया तो मैसाचुसेट्स में उसे यूजी में एडमिशन नहीं मिला, उसे पीजी में मिला। क्योंकि बोला आपका इतना नॉलेज है, इतना तो यूजी में हम पढ़ाते हैं, तो इसलिए उस लड़की को उन्होंने वहाँ एडमिशन दे दिया। तो इंडिया में यही तो प्रॉब्लम है कि यहाँ जैसे किसी ने नीट क्वालिफाई कर दिया, बारहवीं पास है कि नहीं, क्या करना, जो एग्जाम ने दे रहा है उससे यही पता चला है इसको नॉलेज है, अब फेल हो गया जो कोई बात अलग है। तो ये बिल्कुल रियल केस है, मैं जो बता रहा हूँ ये रियल केस है। एक लड़की इलेवेंथ पढ़ना, मैंने तो पढ़ा था इस केस को, तो ये बताया था कि टैलेंट अमेरिका क्यों चला जाता है, क्योंकि वो डिग्री नहीं देखते, वो मार्क्स नहीं देखते, ठीक। अपने यहाँ मार्क्स देखते हैं, स्कूल कोचिंग वाले देखे ना, सौ में सौ मैथ्स, सौ में सौ केमिस्ट्री, सौ में सौ अवर स्टार्स, और स्टार के अंदर बना देते हैं, भले उनका फ्यूचर में कुछ नहीं हो रहा हो, पर प्रॉब्लम यही ना सौ में सौ वाला। तो अपने इंडिया में यही चलता है। मतलब अगर आपकी परसेंट एक कम भी हो गई, मतलब ऐसा भी मैंने देखा है कि स्कूल का टॉपर 97.8 और आपकी 97.6 है, तो दिन भर खाना नहीं खा पाओगे, इतने ताने मिलेंगे कि थोड़ा और पढ़ लेता और मैच देख ले इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, पॉइंट टू इसी वजह से रुक गए। तो इंडिया के पेरेंट्स ऐसे होते हैं ना, उनकी एक्सपेक्टेशन मार्क्स की रहती है, उन्हें मतलब नहीं लड़का काबिल बने, उन्हें डिग्री से मतलब है। यही तो प्रॉब्लम है। अभी पंद्रह वैकेंसी निकली हाई कोर्ट में चपरासी की, कितने लोग गए, हजारों लोग पहुंचे। उसमें एक पीएचडी वाला कह रहा कि मैं एमएससी हूँ, पीएचडी हूँ, क्या क्या हूँ, मुझे नौकरी नहीं मिल रही। तो ये तुम पे लानत है ना, ये गवर्नमेंट पे थोड़ी लानत है। तुमने इतना पढ़ लिया और तुम कुछ नहीं कर रहे, इसमें गवर्नमेंट को क्या दोष दे रहे? एजुकेशन तुमने ली, लायक तुम बने, अब तुम्हारे पास ऑप्शन तुम ढूंढो ना क्या है। तुम चपरासी का फॉर्म भरने जा रहे हैं, चपरासी अच्छा तो प्राइवेट में, मेरे गांव में जो इंग्लिश मीडियम में प्राइमरी पढ़ाते हैं वो ज़्यादा कमाते हैं। मेरा फ्रेंड है आशुतोष, वो चालीस से पचास हज़ार पढ़ाता कमाता है, क्योंकि गांव गांव में इंग्लिश मीडियम स्कूल खुल गए हैं, टीचर इतने हैं नहीं, तो इंग्लिश मीडियम के बच्चों को पढ़ाता है पाँचवीं तक, और चालीस से पचास हज़ार, दो दो हज़ार रुपये लेते हैं एक बच्चे से, और दिन में बीस बच्चे पढ़ा देता है, वो स्कूल के अलग मिलता है। तो वो तो वहीं बैठा है, बोले मुझे कहीं जाने नहीं है। तो अगर आप पढ़े लिख के बेरोजगार बैठे हो और ये देखो आप कंपटीशन की तैयारी करो, आपको लगता है अब हमने पढ़ लिया है, तो आप एक दो घंटे ट्यूशन भी पढ़ा सकते हो। अगर आप ट्यूशन नहीं जा रहे कोचिंग तो आप ट्यूशन पढ़ा सकते हो, है ना। कई छोटे छोटे बच्चे मैंने देखा जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं और तीस तीस चालीस चालीस बच्चे कॉलोनी के लोगों को पढ़ा रहे हैं। मेरी मौसी की लड़की है हरिसंगपुरम में, तीस चालीस बच्चों को पढ़ाती है एक हॉल में, अपने ही घर में।
तो खुद कमा रही है अच्छा, वो अभी यूजी कर रही है, पढ़ा दी पाँचवीं छठवीं सातवीं आठवीं कॉलोनी के सब बच्चे उसके यहाँ पढ़ने आते हैं। तो अगर हम पढ़ लिख गए और इसके बाद बेरोजगार, इसके लिए मेरे ख्याल से अपन ही जिम्मेदार है, है ना। यूट्यूब इतना अच्छा प्लेटफॉर्म है, क्या हुआ आज केवल वही जानकारी दो। ध्रुव राठी का नाम सुना है? ध्रुव राठी क्या करता, क्या हुआ उसको एनालिस, एनालिसिस करता। तो आप पढ़ो पेपर, आप एनालिसिस डालने लगो, उसकी महीने की कमाई पाँच छः लाख होगी कम से कम, इतने स्पॉन्सर उसे मिलते हैं। तो अगर हम पढ़ लिख गए और बेरोजगार है तो ब्लॉग लिखो, किसी चीज़ में ब्लॉग लिखो, किसी आर्टिकल्स में लिखो, भारत के पुराने इतिहास आंदोलन लिखो। जैसे मैं आंदोलन पढ़ा रहा हूँ, आप लिखना शुरू कर दो ब्लॉग में, थोड़ा और सर्च करके। बहुत तरीके पैसे कमाने के, ट्रेवलिंग ब्लॉग, घूमो कहीं और लिख दो कि आज मैं यहाँ गया, ये फोटो देखी, डाल दो, पैसे मिलते हैं सब चीज़ों के। न्यूज़पेपर के पैसे मिलते हैं आर्टिकल में, आप आर्टिकल भेजो दैनिक जागरण दैनिक भास्कर लिख के कुछ भी, वो पैसे देते हैं पर आर्टिकल, पर आपके आर्टिकल। अब तो आंसर राइटिंग भी अच्छी हो जाएगी, पैसे भी मिलेंगे और नाम भी होगा कि देखो मेरा आर्टिकल न्यूज़पेपर में छप रहा। तो अगर आप बेरोजगार हो तो आप अपनी वजह से हो। आप कोचिंग करते समय खूब आर्टिकल लिख सकते हो। जैसे अपन ने पढ़ा कोई भी, जैसे अभी पंज वो किसान कानून वापस हो गए तो लिख डालो उस पर आर्टिकल, भेजो सब न्यूज़पेपर वालों को, अच्छा होगा वो छाप देंगे, है ना। तो मैं ये युवाओं की गलती मानता हूँ, अपन सबकी गलती मानता हूँ अगर अपन कुछ नहीं कर रहे और फिर दोष देंगे माँ बाप को, रिजल्ट नहीं आएगा, आपको क्या पता लाखों लोग बैठते हैं, ये नहीं बोलेंगे हम में कमी रह गई, जो कोई बच्चा नहीं बोलता कि हम में कमी रह गई, फंसा नहीं, लाखों बच्चे बैठते हैं, आउट ऑफ सिलेबस आ गया, मतलब दस चीज़ें हैं, मतलब आउट ऑफ सिलेबस केवल अपने लिए आया था, बाकी जो सिलेक्ट हो गए उनके लिए नहीं था। कहने का मतलब है ना, तो अपन लोग बातें ऐसी करते हैं, अपन को एक्सेप्ट करना चाहिए हमें थोड़ी सी कमी रह गई, हम उस पर काम करेंगे, सॉरी गलती होगी अगली बार पढ़ेंगे। हम प्रण भी ले लेते हैं, जब पेपर बिगड़ता है इस बार गलती फिर वही शुरू होता है, नहीं होता है। तो हम हर बार यही करते हैं, हर बार मेंस लिख के आते हैं और सोचते हैं अगली बार मेंस बहुत अच्छे से लिखेंगे, अगली बार आंसर राइटिंग करेंगे, प्री नहीं रुकता अगली बार घटना चक्र ल्यूसेंट सब लगाएंगे, न्यूज़पेपर भी प्रॉपर पढ़ेंगे, फिर नहीं पढ़ते, फिर बोलते हैं हमारा सिलेक्शन नहीं हो रहा। मतलब गलती किसकी है? चलो, तो दक्कन विद्रोह कुछ नहीं हुआ, अमेरिका में बस्ती बसने लगी क्रिमिनल्स की, क्रिमिनल्स ने धीरे धीरे बस्ती बसा ली, थे तो अंग्रेज, थे तो पढ़े लिखे। अब उन्होंने क्या किया, बोला हमें आज़ादी चाहिए, और उन्होंने आज़ादी की लड़ाई शुरू कर दी अमेरिका में। जब अमेरिका में आज़ादी की लड़ाई शुरू हो गई तो अमेरिका और इंग्लैंड लड़ रहे थे। इंग्लैंड वाले चाह रहे थे कि अमेरिका उनका गुलाम बना रहे, और अमेरिका वाले चाह रहे थे हमें अलग देश चाहिए। तो जब अमेरिका और इंग्लैंड की लड़ाई चल रही होगी तो किसानों का कपास, कॉटन, नील, अफीम ये बिक रहा होगा कि बिकना बंद हो गया होगा। कल भी बोला था हमने कि जब भी वॉर वगैरह होंगे तो डिमांड खत्म, क्यों फैक्ट्री में कपड़ा थोड़ी बनेगा, दूसरी चीजें बनेंगी, हथियार बनेंगे, वीपन्स बनेंगे। तो जो महाराष्ट्र के किसान थे उनकी फसलें बर्बाद, क्योंकि खरीद ही नहीं रहा। तो यहाँ के लोग किसान हो गए कर्जदार, क्योंकि ये साहूकारों से कर्जा लेकर सीड, फर्टिलाइजर, है ना, ये सब का जुगाड़ करते थे, बीज खाद का, और जो फसल आ जाती थी तो चुका देते थे। जब फसल ही ना बिकेगी तो कर्जा क्या चुकाएंगे। तो जो दक्कन विद्रोह हुआ उसका बहुत बड़ा कारण था अमेरिका में आज़ादी की लड़ाई का शुरू होना।
अमेरिका सिविल वॉर महाराष्ट्र में चल रहा था, साउथ में हम बताए थे, महाराष्ट्र वगैरह में चल रहा था। इसमें एक सूदखोर था जिसका नाम था कालू राम। कालू राम ने एक किसान था बाबा साहेब, बाबा साहेब इसका कर्जा नहीं चुका पाया, तो ये अदालत गया कालू राम और कर्जे के कागज दिखाए और अदालत ने यह आदेश दे दिया कि बाबा साहेब देशमुख की जितनी भी जमीन मकान है सब आज से किसके, कालू राम। तो किसानों को ये बात पता चल गई कि कालू राम ने अदालत से एक आदेश प्राप्त कर लिया है कि भैया बाबा साहेब देशमुख ने कर्जा नहीं चुकाया, इसलिए पूरी जमीन, देखो अदालत भी गलत नहीं है, कर्जा नहीं चुकाया तो कुर्की हो ही जाती है। तो सब किसानों ने कर दी अब बगावत और इन्हें ये समझ में आ गया कि अदालत तभी कुर्की करेगी जब कागज दिखाओगे। तो ये सूदखोरों के घर घुस गए और कागज जलाना शुरू कर दिया। इन्होंने बोला था हिंसा नहीं करेंगे, पर अगर कोई कागज नहीं जला देंगे उसको मार डालेंगे। तो ये महाजन सूदखोरों के घर घर घुसने लगे और बोले कि चुपचाप कागज दे दो, कागज नहीं दोगे तो मार डालेंगे। तो उन्होंने केवल उन सूदखोरों महाजनों की हत्याएं की जिन्होंने कागज देने से मना किया। तो दक्कन विद्रोह, अमेरिकन सिविल वॉर शुरू हुआ, फसलों की कीमत गिर गई, किसानों को हुआ घाटा, कर्जा चुका नहीं पाए। जब कर्जा चुका नहीं पाए तो इनकी होने लगी कुर्की। ऐसी एक केस था कालूराम और बाबा साहब देशमुख का। कालूराम अदालत से लाया डिक्री, डिक्री मतलब ऑर्डर, और उसने करने कुर्की। जैसे ही पता चल गया किसानों को तो बोले कुर्की नहीं होने देंगे और जितने साहूकार हैं सबके घर से कागज ले आएंगे। तो इसी को बोलते हैं दक्कन रिवोल्ट। इसमें एक नेता थे वासुदेव बलवंत फड़के, जिन्हें कहते हैं भारतीय सशस्त्र विद्रोह, आर्म्ड रिवोल्ट के father, father of Indian armed revolt, भारतीय सशस्त्र विद्रोह के जनक, ठीक है। और इसके लिए कमीशन बना दक्कन उपद्रव कमीशन, और बाद में एक एक्ट पास कर दिया दक्कन कृषक राहत अधिनियम 1876, सबको राहत दे दी, फसल बिक नहीं रही तो ये भी जीती गए। तो दक्कन विद्रोह हुआ तो एक दक्कन कमीशन भी बना और दक्कन फार्मर्स रिलीफ एक्ट भी पास किया। तो दक्कन विद्रोह क्या हुआ समझ में आ गया। महाराष्ट्र में हुआ पहली चीज, अमेरिकन सिविल वॉर स्टार्ट हो गया, इस वजह से किस कीमतें गिर गई कम, कीमतें कम हो गई। American civil war, England America नहीं, सॉरी सिविल वॉर का मतलब है, सॉरी अमेरिकन इंग्लैंड नहीं, इब्राहिम लिंकन की हत्या, इसको समझ लो। सुनो, अमेरिका दो टाइप का था, एक था नॉर्थ और एक था साउथ। मतलब नॉर्थ साउथ अमेरिका की बात नहीं कर रहे, अमेरिका में दो हिस्से थे, यूएसए के खुद के दो हिस्से थे, उत्तरी एक दक्षिणी। यहां पर थी फैक्ट्रीज और यहां पर थे खेत, और जितने खेत वाले थे वो रखते थे गुलाम, स्लेव्स। तो द, अमेरिका के दक्षिणी हिस्से में गृह युद्ध, सिविल वॉर का मतलब समझा रहा हूं, अमेरिका के दक्षिणी हिस्से में जमींदार रहते थे और अमेरिका के उत्तरी में बिजनेसमैन रहा करते थे। तो अमेरिका दो टाइप का हुआ करता था पहले, एक हिस्सा जहां इंडस्ट्री इंडस्ट्री डेवलप थी, एक जहां गांव-गांव थे, मतलब एक तरफ शहर ही शहर बन गए होंगे, एक तरफ गांव ही गांव बन गए। अब जो गांव में जमींदार थे ये गुलाम रखते थे, दास प्रथा, और ये गुलाम इनके खेतों में काम करते थे, खाने को बस मिलता था, मजदूरी नहीं मिलती थी, गुलाम मतलब गुलाम।
अब दिक्कत है जब तुम सब गाँव के लोगों को गुलाम बना दोगे तो फैक्ट्री में मजदूरी कौन करने आएगा? फैक्ट्री में जितनी मजदूरी करते वो गाँव के लोग होते हैं, ध्यान रखना। आप चाहे दिल्ली चले जाओ, आप महाराष्ट्र चले जाओ, चाहे आप साउथ चले जाओ, अगर आपको मजदूर मिलेगा तो गाँव का ही मिलेगा। चाहे आप मतलब किसी भी जगह की बात कर रहे हैं, आप दुनिया के किसी भी फैक्ट्री में चले जाओ, ज़्यादातर लोग गाँव के मिलेंगे। जिनके गाँव में कुछ काम नहीं था वो मजदूरी करने लगे, दिल्ली में कामकाज करने लगे। तो हुआ क्या, तो जब भी यहाँ चुनाव होते थे तो कोशिश से रहती थी गवर्नमेंट बने। अब हुआ नॉर्थ के लोग ज़्यादा जीत गए, तो नॉर्थ के लोगों ने अब्राहम लिंकन को बना दिया प्रेसिडेंट। अब्राहम लिंकन का नाम सुना है? अब्राहम लिंकन को बना दिया प्रेसिडेंट। अब्राहम लिंकन पार्षदी से लेकर सब चुनाव लड़े और हारे, और लास्ट में एक ही चुनाव जीते प्रेसिडेंट का। अब्राहम लिंकन नॉर्थ साइड से आते थे, तो इन्होंने क्या कर दिया, दास प्रथा, स्लेवरी पर कर दिया बैन कि कोई भी दास नहीं। अब दास छूट गए तो पूरे गुलाम कहाँ गए? फैक्ट्री में आ गए। फैक्ट्री वाले बढ़िया खुश। तो फैक्ट्री वाले तो यही चाहते थे कि दास प्रथा बंद हो, साउथ वाले कभी नहीं चाहते थे। जमींदार क्यों चाहेगा गुलामी बंद हो, खेतों में काम कौन करेगा, और इन्हें चाहिए गुलामी बंद हो जिससे ये गुलाम छूट के हमारी फैक्ट्री में काम करे। तो जैसे ही अब्राहम लिंकन प्रेसिडेंट बने तो इन्होंने दास प्रथा को कर दिया बैन। तो ये हो गए बर्बाद। कौन? जमींदार। इनके बीच में लड़ाइयाँ हुई, इनकी आर्मी और इनकी आर्मी, क्योंकि यूएसए कोई देश थोड़ी था, यूएसए कई सारे स्टेट ने मिलकर बना दिए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कई सारे राज्य, मतलब जैसे एमपी एक अलग राज्य था, उसकी अलग आर्मी होती थी, यूपी की अलग होती थी। इन सबने आपस में समझौता किया, बोले एक देश बनाते। तो अमेरिका के अंदर कई सारे स्टेट्स हैं, इंडिया के अंदर भी कई सारे स्टेट्स हैं, पर अंतर है। इंडिया पहले एक देश बना, बाद में स्टेट्स बने। अमेरिका पहले से स्टेट थे, उन्होंने समझौता किया, समझ में आ गया। तो नॉर्थ के स्टेट्स और साउथ के स्टेट्स में लड़ाई शुरू हो गई, और साउथ के एक इंसान ने गोली मार दी अब्राहम लिंकन को, कि इसकी वजह से वो कानून पास हुआ और छिड़ गया सिविल वॉर, मतलब ये आर्मी और ये आर्मी आपस में लड़ने लगे। तो अमेरिका जब शुरुआत में बना था तो ये सब मिलके बने थे स्टेट्स, और इसमें एक कानून था कि कोई भी स्टेट अपनी मर्जी से कभी भी जा सकता है, कभी भी। पर अब उन्होंने वापस समझौता किया, बोले अब अलग नहीं हो सकते। तो अमेरिका जब फेडरेशन बना था, संघ बना था, तो कोई भी स्टेट जा सकता था, क्योंकि सब स्टेटों ने मिलकर समझौता किया, सब राज्यों ने। उसमें एक शर्त थी कि जब आपकी मर्जी हो इस देश को छोड़ के अपना अलग देश बना सकते हो, पर यह बाद में बंद हो गया। अमेरिका कैसे, इंडिया कैसे अलग है? इंडिया पहले देश था, बाद में स्टेट बना, पहला अंतर। दूसरा, इंडिया से कोई भी स्टेट अलग नहीं हो सकता, अविनाशी राज्यों का अविनाशी संघ, ठीक है, नॉन डिस्ट्रिक्टेबल या undestructible federation of undestructible states. तो दक्कन विद्रोह समझ में आ गया, सिविल वॉर, नॉर्थ और साउथ की आर्मीज लड़ रही थी, अब्राहम लिंकन की हत्या हो गई थी, लड़ाई शुरू हो गई, अमेरिका में लड़ाई शुरू हो गई, तो अब महाराष्ट्र के लोगों का किसान बिकना, वो कपास बिकना बंद, कपास बिकना बंद, तो वो हो गए बेरोजगार, बेरोजगार मतलब कर्जदार, कर्जदार हुए, साहूकारों ने जमीनें हड़पना शुरू कर दी, कालू राव ने हड़प दी बाबा साहेब देशमुख की।
हड़प दी तो विद्रोह शुरू। मदद किसने की? वासुदेव बलवंत फड़के ने। बाद में एक कमीशन बना, दक्कन उपद्रव कमीशन, और एक एक्ट भी आ गया, दक्कन किसान राहत अधिनियम, मतलब सभी किसानों को दे दी कर्ज से राहत। तो ये है सिविल वॉर। सिविल वॉर का मतलब है नॉर्थ और साउथ के बीच की लड़ाई। चलो अब है रामोसी। रामोसी या रामोसिस एक ही बात है। तो मराठा जब हुआ करते थे तो उनकी सेना में जो सिपाही होते थे वो रामोसी जात के होते थे। तो ये भी महाराष्ट्र की बात है, मराठा मतलब महाराष्ट्र। तो जो दक्कन विद्रोह ये भी महाराष्ट्र में हुआ और रामोसी भी हुआ, ये भी महाराष्ट्र से। तो जब तक मराठा थे उनकी सेना में एक रामोसी कास्ट के लोग लड़ा करते थे, लेकिन जब मराठा खत्म हो गए, अंग्रेज आ गए, तो रामोसी वाले हो गए बेरोजगार, और उन्होंने जो बगावत कर दी रामोसी लोगों ने, उसे बोलते हैं रामोसी विद्रोह। और इनके लीडर कौन थे? चित्तर सिंह। रामोसी का था चित्तर सिंह। तो रामोसी एक जाति थी जो मराठाओं की सेना में काम करते थे, बाद में इन्होंने किया, ये है चित्तर सिंह। तो बंगाल में कौन कौन से रिवोल्ट शुरू हो गए? रंगपुर, नील और पावना, ये तीनों उसमें हुए। पंजाब में कौन सा चल रहा था? नेता कौन था? जवाहर मल ने शुरू किया था, सयानी साहब बालक सिंह के साथ। पर अंग्रेजों के खिलाफ इस आंदोलन को मोड़ा था राम सिंह, जिनको कहां भेज दिया गया? रंगून, है ना, तभी तो गाना बना मेरे पिया गए रंगून, क्योंकि सबके पिया को कहां भेज दिया जाता था। चलो इसके बाद महाराष्ट्र में दक्कन हुआ, है ना, कुर्की होना शुरू हुई, कालू राम ने कर दी। बाद में दक्कन कमीशन बना, दक्कन एक्ट भी बना। रामोसी भी महाराष्ट्र में हुआ, रामोसी एक जाति थी। चलो इसमें चित्तर सिंह और एक उमा जी भी थी। अगला है चंपारण। अब यहां से गांधी जी के टाइम के बाद देखते हैं चंपारण। तो चंपारण में कुछ नहीं, उन्नीस सौ सत्रह चंपारण में क्या है, नील की खेती, नील की खेती करवाते थे, तीन कटिया सिस्टम था। यहाँ कौन सा सिस्टम था? तीन कटिया। तीन कटिया मतलब थ्री बाई ट्वेंटी। अगर आपके बीस बीघा जमीन होगी तो तीन बीघा में नील की खेती करनी पड़ेगी, इंडिगो उगाना ही पड़ेगा। इस कस्टम या इस प्रथा को क्या कहते हैं? तीन कटिया। तो बिहार के चंपारण में किसानों पर एक प्रथा थोप दी गई जिसका नाम था तीन कटिया। ठीक है, तो यहाँ के किसान परेशान थे। उसी समय लखनऊ समझौता चल रहा था 1916 में, नरम दल, गरम दल और मुस्लिम लीग से। तो गांधी जी भी लखनऊ समझौता में आए। तो वहां चंपारण से दो लोग आए, एक राजकुमार शुक्ल और एक राउत, संत राउत। तो राजकुमार शुक्ल और संत राउत ये दोनों लखनऊ में गांधी जी से मिले और गांधी जी से रिक्वेस्ट की आप चलो बिहार के चंपारण और वहां हम लोगों से जबरदस्ती नील की खेती करवाते तीन कटिया के अंतर्गत। तो गांधी जी ने पहले तो मना किया, फिर टाला, बोले ऐसा करते हैं पहले मुझे कलकत्ता जाना है, कलकत्ता से फ्री होके बिहार आएंगे। तो राम कुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल गए नहीं, वो भी कलकत्ता गए, बोले हम साथ में कलकत्ता चलेंगे।
क्योंकि ये टालना होता है ना कि पहले कलकत्ता का काम देख लेंगे, फिर तुमसे बात चिट्ठी लिखेंगे कि साहब आए नहीं, बोले अभी काम हुआ नहीं। तो उन्होंने बोला हम तुम्हारे साथ ही रहेंगे जब तक तुम्हारे काम सब निपट ना जाए। तो 1916 से साथ में चिपक गए राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल चिपक गए कलकत्ता, और साथ में लेके आ गए बिहार के चंपारण। 10 अप्रैल 1917 को महात्मा गांधी आ गए और इन्होंने चंपारण में सब किसानों का दौरा वौरा किया और सब समझने के बाद 19 अप्रैल को चंपारण सत्याग्रह शुरू कर दिया। उन्हें बोल दिया किसानों से कि कोई भी नील नहीं उगाएगा। तो गांधी जी का भारत में पहला सत्याग्रह, सत्याग्रह मतलब सत्य के लिए आग्रह, रिक्वेस्ट फॉर ट्रुथ, सत्य के लिए आग्रह। तो सही है, हमारा खेत है, हम चाहे जो उगाएं, जबरदस्ती तीन बीघा में क्यों उगवा रहे हो, तीन बटे बीस में। तो कहने का मतलब इसलिए उन्होंने सत्याग्रह शुरू किया। इसका नाम क्या है? चंपारण सत्याग्रह। गांधी जी चंपारण कब पहुंचे थे? 10 अप्रैल को। शुरू कब कर दिया? किसके कहने पर आए?
राजकुमार शुक्ला और संत राव।
इन्होंने जब आंदोलन शुरू किया तो इनके साथ कई सारे नेता थे, ब्रजकिशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, रामनवमी प्रसाद, जे बी कृपलानी। क्वेश्चन आया था कौन सा नेता नहीं था, तो ध्यान रखना ना तो जवाहरलाल नेहरू थे ना वल्लभ भाई पटेल थे। दो बड़े नेता पूछ याद, क्योंकि क्वेश्चन जो आया था वो आया था जवाहरलाल नेहरू पे कि जब गांधी जी चंपारण गए थे तो कौन सा नेता नहीं था, आंसर था जवाहरलाल नेहरू। तो ना जवाहरलाल नेहरू थे ना वल्लभ भाई पटेल थे, तो बहुत सारे नेता थे। तो गांधी जी चंपारण किसके कहने पर आए?
राजकुमार
शुक्ल और संत राउत। कहां पर बुलाने आए? लखनऊ। न 1916 के लखनऊ सेशन में आए थे। वहां गांधी जी चंपारण किस तारीख को पहुंच गए? चंपारण आंदोलन कब शुरू कर दिया? बाद में गांधी अंग्रेजों ने क्या किया, एक चंपारण की कमेटी बना दी और उस कमेटी का मेंबर, उस कमेटी का मेंबर खुद गांधी जी को बनाया, क्योंकि गांधी जी वकील थे। बोले वकील साहब आप भी देखो। तो ये बहुत बड़ी बात है कि अंग्रेज जांच कर रहे हैं और जांच में किसी इंडियन को शामिल कर लिया। तो गांधी जी को इस कमेटी का मेंबर भी बनाया और बाद में एक एक्ट पास किया, चंपारण एग्रीगेरियन एक्ट, चंपारण कृषि विधेयक, और इसमें दे दी इनको छूट। तो चंपारण सत्याग्रह गांधी जी का पहला सत्याग्रह, राजकुमार शुक्ल और संत राउत के कहने पर आए, लखनऊ समझौता में बुलाया, 10 अप्रैल को चंपारण पहुंचे, 19 अप्रैल से शुरू किया। साथ में बहुत सारे नेता और थे, जे बी कृपलानी थे, राजेंद्र प्रसाद थे, अनुग्रह नारायण सिन्हा वगैरह ये थे। बाद में अंग्रेजों ने जांच करने के लिए कमेटी बना दी, चंपारण एग्रेरियन कमेटी, चंपारण कृषि समिति, जिसमें खुद मेंबर किसको बनाया, और बाद में एक एक्ट भी पास किया। जब किसानों को छूट दी तो संत राउत ने इनको बोला बापू, तो गांधी जी को बापू पहली बार किसने बोला? तो यहां से ये बन गए बापू गांधी या गांधी बापू। ठीक है, तो चंपारण जब सक्सेसफुल हुआ तो संत राउत ने बोला इनको बापू। तो चंपारण याद हो गया, ये गांधी जी का बिहार में चल रहा था। अब बात करते हैं खेड़ा सत्याग्रह 1918।
तो हाँ, तो जब गांधी जी अहमदाबाद में थे, मजदूरों के लिए हड़ताल कर रहे थे, तब उन्हें पता चला खेड़ा में भी दिक्कत आ गई। खेड़ा में क्या दिक्कत आ गई? अगर फसल 25% से कम हो तो लगान नहीं लगता था, ये नियम था। अगर किसानों की 75% फसल चौपट हो जाए और केवल 25% फसल बचे तो लगान नहीं देना पड़ता था। पर 1918 में, 1918 में जब गुजरात के खेड़ा में फसल चौपट हुई सूखे की वजह से, ड्यू टू ड्रॉट, तो अंग्रेजों ने बोला कि तुम्हें फिर भी लगान देना पड़ेगा कि हमारी नज़र में एक चौथाई फसल से ज़्यादा बची हुई है। तो लड़ाई समझ में आ गई। नियम था, अंग्रेजों का नियम था कि एक चौथाई से कम फसल बची हो तो लगान नहीं देना। तो जब गुजरात के खेड़ा में सूखा पड़ा और 25% से कम फसल बची तो भी अंग्रेज लगान में माफी नहीं दे रहे थे। तो गांधी जी ने जो आंदोलन शुरू किया उसी का नाम है खेड़ा। तो बिहार के चंपारण और गुजरात के खेड़ा, इसमें दो नए लीडर सामने आए, एक वल्लभ भाई पटेल और इंदुलाल याज्ञिक। दोनों एडवोकेट थे, दोनों ने अपनी वकालत छोड़ के गांधी जी के साथ हो गए। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल पहली बार किसी आंदोलन में आए थे, वो कौन सा था? 1918 गुजरात। दिक्कत समझ में आ गई, क्या दिक्कत थी? चंपारण की दिक्कत समझ में आ गई, तीन कटिया सिस्टम चलता था, तीन बटे बीस वाला। यहां दिक्कत क्या है? 25% से कम फसल बची हो तो लगान रेवेन्यू नहीं देना पड़ेगा। खेड़ा में किसानों का लगान माफ किया कि देना पड़ा? मतलब बोल रहे थे कि दो। अगला है मोपला, इसको हम पढ़ेंगे नहीं, बस सुन लो, क्योंकि भारत सरकार ने मोपला विद्रोह को विद्रोह मानने से मना कर दिया और इसका नाम रख दिया मोपला दंगा। केरल के मालाबार में मुस्लिम किसानों ने हिंदू जमींदारों के खिलाफ जो बगावत की उसी को मोपला दंगा कहते हैं। और ये गांधी जी के असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट के टाइम पे हुआ था। तो आपसे पूछा जाएगा कि गांधी जी के किस आंदोलन में हिंदू मुस्लिम एकता सबसे ज्यादा थी? इसी में। क्यों थी? क्योंकि इसमें महात्मा गांधी का असहयोग चल रहा था, नॉन कोऑपरेटिव, और मुसलमानों का खिलाफत चल रहा था, दोनों मिलकर एक साथ चल रहे थे। महात्मा गांधी जी का नॉन कोऑपरेटिव असहयोग चल रहा था और मुसलमानों का तुर्की वाला खिलाफत चल रहा था। तो चूंकि हिंदू का भी मैटर था, मुस्लिम का भी था, तो महात्मा गांधी का एकमात्र ऐसा आंदोलन जिसमें हिंदू और मुस्लिम बराबर थे, वो कौन सा था? असहयोग या नॉन कोऑपरेटिव। पर इसी आंदोलन का अपवाद है मोपला दंगा, जिसमें मुस्लिम किसानों ने हिंदू जमींदारों की हत्या कर दी। समझ में आ गया? तो सबसे ज्यादा एकता भी इसी में और सबसे बड़ा दंगा भी इसी में। ठीक है, अब है बारदोली 1928।
बारदोली 1928, इसमें देखो क्या है। बारदोली में क्या हुआ कि लगान 30% बढ़ गया। बारदोली गुजरात में ही है। यहां पर अंग्रेजों ने लगान पहले से एक तिहाई बढ़ा दिया, तो यहां लोगों ने कर दिया आंदोलन। आंदोलन सबसे पहले शुरू किया 1922 में। मेड़ता भाई थे, एक का नाम कल्याण जी मेड़ता, एक का नाम कुंवर जी मेड़ता। तो दो मेड़ता भाई किसान थे और एक दयाल जी। इन तीन लोगों ने शुरू किया 1922 में। 1928 में एंट्री होती है वल्लभ भाई पटेल की, इसलिए बारदोली पढ़ते 1928, जबकि चल कब से रहा था 1922 से। तो गुजरात के बारदोली में लगान बढ़ गया। मेड़ता दो भाई थे, कौन कौन मेड़ता? कल्याण जी मेड़ता और कुंवर जी मेड़ता, और साथ में एक और लीडर थे दयाल जी। तो मेड़ता ब्रदर्स और दयाल जी ने बोला कि ये लगान इतना नहीं देंगे। इनके साथ में कुछ महिलाएं थी, जैसे मीठू बहन, जैसे भक्तिबा, शारदा बहन, मनी बहन और सादरा सा, कुछ महिलाएं भी थी। 1928 में इसमें एंट्री होती है सरदार वल्लभ भाई पटेल की। सरदार वल्लभ भाई पटेल जब आते हैं तो अंग्रेज, अंग्रेज दो अंग्रेजों को बिठाते हैं ब्रिटिश सरकार, ब्रूमफील्ड और मैक्सवेल। इनसे बोलते हैं कि रिपोर्ट बनाओ। ये रिपोर्ट बनाते हैं, बोले 30% तो ज्यादा हो जाता है, इसको घटा के कर देना चाहिए 21%। वल्लभ भाई पटेल फिर भी नहीं मानते और फिर आंदोलन कंटिन्यू करते हैं। बाद में अंग्रेजों ने लगान घटा के केवल कितना रखा, 6%। तो जो पहले 30% बढ़ना था, बाद में इनकी रिपोर्ट ने, ब्रूमफील्ड और मैक्सवेल की रिपोर्ट ने बोला 21%। बाद में आंदोलन जारी रहा तो कितना बढ़ा, केवल 6%। जब ये आंदोलन सफल हो गया तो बारदोली की महिलाओं ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को बोला सरदार। तो इन्होंने महात्मा गांधी ने, महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को बारदोली की महिलाओं की तरफ से सरदार बोला। तो वल्लभ भाई पटेल को सरदार बोला महात्मा गांधी ने। किसकी तरफ से? बारदोली की महिलाएं, क्योंकि इस आंदोलन में महिलाएं भी भाग ले रही थी। इन लोगों की तरफ से सरदार बोला गांधी जी ने। अब क्वेश्चन आ चुका है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार किसने बोला? A option Mahatma Gandhi, B option Bardoli की महिलाएं। क्या होगा आंसर? बारदोली की महिलाएं, क्योंकि वो नाम बारदोली की महिलाओं ने दिया था। केवल गांधी जी ने बोला है कि तुम्हें ये महिलाएं सरदार कह रही हैं और कुछ नहीं। तो गांधी जी ने बारदोली, तो इसलिए क्वेश्चन आ चुका है। तो बारदोली समझ में आ गया, मुद्दा समझ में आ गया। तो सबके मुद्दे याद रहना चाहिए। जैसे चंपारण का मुद्दा था तीन कठिया, समझ में आ गया। इसका मुद्दा, इसका मुद्दा क्या है? 30%। खेड़ा का मुद्दा क्या था? 25% से कम बची हो तो लगान नहीं लगेगा, पर लगा।
ठीक है, रिपोर्ट किसने बनाई थी? मैक्सवेल। मैक्सवेल भी कोविड पॉजिटिव हो गया कल। हाँ, एक टीम के तेरह लोग पॉजिटिव हो गए मेलबर्न स्टार्स के। अभी चल रहा ना बिग बैश लीग, तो मेलबर्न स्टार्स में कल मैक्सवेल भी पॉजिटिव हो गए। चलो अगला है तेभागा। तेभागा बंगाल में चल रहा था, बंगाल नहीं एक्चुअली त्रिपुरा में चल रहा था, ये बंगाल बॉर्डर में है। बंगाल बॉर्डर में तेभागा नाम से ही समझ में आ रहा। अंग्रेजों ने कहा, अंग्रेज नहीं किसानों बोला जमींदारों को एक तिहाई से ज्यादा लगान नहीं देंगे। ती भागा नाम से समझ, एक तिहाई। तो चूंकि किसानों की डिमांड थी कि कुछ कुल फसल में से दो तिहाई हम रखेंगे और एक तिहाई ही ज्यादा से ज्यादा किसको देंगे, जमींदारों को। चूंकि लगान इसमें ते भागा था, इसलिए इस आंदोलन का नाम भी ते भागा मूवमेंट हो गया। तीन भाग था ना, तीन में से एक भाग देंगे, तो ते भागा का नाम समझ में आ गया, ते भागा क्यों रखा। तो त्रिपुरा में शुरू हुआ जो बंगाल के नोआखाली के पास में था। नोआखाली वही जगह है जहां बंटवारे के समय सबसे ज्यादा दंगा हुआ। तो इसे किताबों में बंगाल लिखा रहता, पर ये बंगाल में नहीं था, बंगाल के पास त्रिपुरा में था। तो त्रिपुरा में ये शुरू हुआ, त्रिपुरा के हसनाबाद में, और इसके नेता याद रखना कंपा राम और भवन सिंह। डिमांड वही है, एक तिहाई आंदोलन, ते भागा। तो ये हो गए पूरे किसान आंदोलन। जल्दी से मुझे बता दो किस आंदोलन में कौन नेता थे, मुद्दा क्या था, कहाँ है किसान आंदोलन। चलो रंगबर विद्रोह कहां पर हो रहा था, नहीं चलने दो, रंगबर चलने दो, चलो 1783 में बंगाल में, धीरज नारायण। इसका नील विद्रोह किसने शुरू किया? विश्वास, दिगंबर और विष्णु। कहां पर चल रहा था, किस न्यूज़पेपर ने मदद की? The Hindu Patriot, editor Harichand. नील की खेती शुरू किसने करवाई थी? लुइस बर्नार्ड ने, फ्रेंच व्यक्ति था। इसके बाद इसमें और कुछ पॉइंट थे, बस दीन बंधु वाला नहीं था। पावना कहां पर चल रहा था? पावना, इसमें मुद्दा क्या था?
भावना में था।
अरे इन लोगों ने बोला था महारानी को सीधे लगान देंगे, पावना ने बोला था कि हम सीधे लगान देंगे महारानी को, इसलिए लेफ्टिनेंट गवर्नर कैंपबेल ने भी इनका किया सपोर्ट, और अलग से बंगाल टेनेंसी एक्ट 1885। कूका किस पंजाब, जवाहरमल ने शुरू किया, बालक सिंह थे और बाद में राम सिंह, राम सिंह को फांसी, बर्मा।
अंग्रेज़ नहीं बर्मा में
दक्कन रिवॉल्ट क्यों शुरू हुआ? अमेरिका में सिविल वॉर शुरू, अमेरिका के नॉर्थ के स्टेट्स और साउथ के स्टेट लड़ने लगे क्यों नॉर्थ वालों ने गुलामी प्रथा बंद कर दी। अब्राहम लिंकन की हो गई हत्या और शुरू हो गया सिविल वॉर। जैसे ही राष्ट्रपति की हत्या होगी तो लड़ाई शुरू नहीं हो जाएगी, दोनों की सेनाएं आपस में लड़ने लगी, इसी को बोलते हैं अमेरिकन सिविल वॉर। ठीक है, और सिविल वॉर शुरू होती, अमेरिका में जितना कपास जाता था वो जाना बंद। महाराष्ट्र के किसान कर्जदार, फायदा उठाया सूदखोरों ने, कालू राम ने, किसकी हड़प ली जमीन?
बाबा साहब देशमुखी। किसानों ने बगावत, एक नेता और आया बलवंत सिंह फड़के, बाद में कमीशन भी बना और एक्ट भी आया। रामोसी मराठा सेना में आर्मी होते थे, चित्तूर सिंह इनके नेता थे, चित्तर सिंह, चित्तूर सिंह। चंपारण गांधी जी किसके कहने पर आए? शुक्ल और संत राउत। कहां पर गए मिले थे? लखनऊ में 1916 में। गांधी जी कितने तारीख को चंपारण आए? कितने तारीख को शुरू हो गया? बाद में चंपारण कमेटी बनी, गांधी जी को मेंबर बनाया, बाद में चंपारण एक्ट भी आए। बापू है ना, हाँ सबसे बुरा गाना लगता था मुझे एक गाना, हमारे स्कूल में गाते, बापू हमारे स्वर्ग सदारे गए हमें, ऐसा कुछ गाना था, लड़कियां गाती थी इतने रोते रोते। एक गाना है कि नहीं है? बापू हमारे स्वर्ग, हाँ छोड़ गए से हम भी लड़की गा रहे, इसके तीन तीन भैया हैं, मम्मी पापा हैं, वो कह रहे किसके सारे, इतना रोके गाती थी वो, मुझे लगता है सच में। हाँ मेरी लाइफ का सबसे बुरा गाना, देखो मैं तो बचपन से एक ही गाना गाता था, कौन सा गाना था? ए, मुझे याद, ए, मेरा दोस्त है नितेश, वो तो गाता था नन्ना मुन्ना राई हूँ, वो हाफ पैंट पहन के ही गाता था, उसे शर्म भी नहीं आती थी। वो एट टेंथ क्लास हाफ पैंट में आता था। हम लोगों ने भी कोशिश की थी, एक दिन आए फिर टांगे छिपाते रहे, फिर नहीं गए, पूरी क्लास टांगे छिपाई। मतलब हम लोगों ने उसका देखा, वो क्या बाहर से आया था तो थोड़ा मॉडर्न टाइप का था गांव में, हमने उसको फॉलो किया कि हम भी मॉडर्न बनेंगे। हम भी एट्थ क्लास में चले गए चड्डे में, अब टांगे छिपाते फिर और क्लास की लड़कियां ताने दे रही, वो चड्डे। <laughs> वो लाइफ का पहला और आखिरी दिन था, फिर हमने कभी चड्डा नहीं पहना। हाँ हम लोग गाना गाते थे ए वतन ए वतन, क्योंकि यही एक गाना था जिसमें कोई धुन नहीं होती थी। मैं गाता था ए वतन ए वतन ए, क्योंकि हम लोगों को मिलती थी डायरी और पेन, तो गाना तो सुनाना कि डायरी पेन लेना है। मैं, मेरा दोस्त था शान, मोहम्मद शान, तो हम दोनों ही गाते थे ए वतन ए वतन। हम कहते, हम लोग एक दूसरे का हाथ पकड़ लेते थे कि नर्वस थे, और पूरी पब्लिक कान बंद कर लेती थी, क्योंकि मैं क्लास थर्ड से क्लास टेंथ तक एक ही स्कूल में पढ़ा और एक ही गाना गाया। और जैसे ही आए बोले ए वतन, अरे यार सात साल में तो दूसरा गाना सीखा ही लेते। वो हम लोग ऐसे हाथ पकड़ते थे दोनों, ए वतन ए वतन, हम, और डॉट पेन ले लेते थे। चलो खेड़ा दिक्कत क्या थी बता दिया। पहली बार दो नेता उभर के आए। मोपला विद्रोह नहीं दंगा है, केरल के मालाबार, मेरे अकॉर्डिंग नहीं गवर्नमेंट, वही लिखना पड़ेगा। अरे गवर्नमेंट जो डिक्लेयर करेगी तुम्हें वही मानना पड़ेगा। केरल का मालाबार बस। बारदोली क्या अट्ठाईस अट्ठाईस, इसमें प्रॉब्लम क्या थी?
तीस परसेंट बढ़ गया। शुरू किसने किया था? मेड़ता ब्रदर्स और दयाल जी। मेड़ता ब्रदर्स याद है कौन कौन से मेड़ता ब्रदर्स थे? कल्याण जी और कुंवर जी। चलो, और महिलाएं थी, महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को क्या बोला? सरदार। अंग्रेजों ने कमीशन बनाया, इन्हें बोला थोड़ा कम कर दो, तीस से इक्कीस कर दो, पर माने हम छह पे। ते भागा, क्या डिमांड थी? तीन भाग चाहिए थे। तो ये हो गए हमारे पूरे किसान विद्रोह। दस पंद्रह मिनट का और बचा है नागरिक सिविल विद्रोह, अब जा ही रहे। चलो धन्यवाद।